नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है creative design by SK में। दोस्तों आज हम सीखेंगे बीघा, एकड़ और हेक्टेयर के बारे में। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों मैंने यहाँ डायग्राम बना रखे हैं तीनों के, एक बीघा, एक एकड़ और एक हेक्टेयर। दोस्तों एक बीघा में पचपन गज बाई पचपन गज का होता है और एक हेक्टेयर सौ मीटर बाई चालीस पॉइंट अड़तालीस मीटर का होता है और एक हेक्टेयर सौ मीटर बाई सौ मीटर का होता है। तो दोस्तों आज हम इन तीनों पे ही बात करेंगे। दोस्तों मैंने तीनों डायग्राम आपके सामने बना दिए हैं, फिर भी मैं बाद में भी आपको बना के दिखाता रहूँगा, बीच बीच में जिस जिसके ऊपर बात करूँगा। दोस्तों हम शुरू करते हैं पहले बीघा से। तो मैं इसको करता हूँ रफ, अब शुरू करते हैं बीघा से। तो दोस्तों हम शुरू करेंगे बीघा। तो दोस्तों एक बीघा बराबर कितना होता है, जैसे मैंने आपको बताया था कि एक बीघा पचपन गज बाई पचपन गज का, गज का होता है। तो यहाँ फिर भी मैं बनाया था आपके पास डायग्राम एक, ये होता है पचपन गज बाई पचपन गज का। दोस्तों बहुत सी जगह इसको अलग-अलग स्टेट में कोई इसे पक्का बीघा बोलता है और ये आपके स्टेट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा हो सकती है वैल्यू, क्योंकि ये दोस्तों बीघा को अलग-अलग जगह काउंट किया जाता है अलग-अलग स्टेट में। तो ये दोस्तों हमारा कितना है, पचपन गुणा पचपन। दोस्तों कितना हो गया हमारा, तीन हज़ार पच्चीस वर्ग गज। दोस्तों हम इसमें देखते हैं कि अब हमें पता लग गया कि एक बीघा हो गया हमारा तीन हज़ार पच्चीस वर्ग गज का। अब इसको हमें फिट में कन्वर्ट करना होगा, तो हम देखते हैं कि फिट में कितना आएगा। तो उससे पहले दोस्तों हमें देखना पड़ेगा कि एक गज कितने के बराबर होता है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि एक गज बराबर कितना होता है, तीन फीट। क्योंकि हमें फीट में कन्वर्ट करना है तो हमें पहले करके देखना पड़ेगा एक गज का। तो दोस्तों ये मान लो, ये मान लो हमने एक गज बाई एक गज का ये बना लिया हमने एक गज। दोस्तों अब इसमें क्या होता है, एक गज में तीन फीट होते हैं। तो समझ लो हमने यहाँ पे लिख देते हैं तीन फीट बाई तीन फीट का है ये। तो अब एक फीट में मैं लिख देता हूँ पहले यहाँ पे क्योंकि एक गज में तीन फीट होते हैं और एक फीट में बारह इंची होते हैं। इसकी ज़रूरत पड़ेगी नहीं दोस्तों फ़िलहाल, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ आपको कि एक फीट में बारह इंच होते हैं। तो दोस्तों हम देखते हैं कि एक गज में, एक वर्ग गज में कितने फीट होते हैं। एक वर्ग गज। दोस्तों एक वर्ग गज मैंने देखा था, आपको बताया था कि तीन बाई तीन का होता है तो तीन गुणा तीन बराबर नौ वर्ग फीट आ गया इसमें। ये हो गया अपना एक वर्ग गज में नौ वर्ग फीट होते हैं। अब हमें काउंट करना है कि एक बीघा में कितना फीट होता है। तो यहाँ लिख देता हूँ मैं दोस्तों, यहाँ पे कितने फीट, कितने बीघा की बात चले तो बीघा लिख लेना दोस्तों आगे, लेकिन मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ। तो कितने वर्ग फीट। दोस्तों पहले हमें क्या करना पड़ेगा कि ये पचपन गज है तो हमने निकाल लिया था कि एक गज में कितना होता है, तीन फीट होता है, तो पचपन गज में कितना हो गया, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ कि पचपन गुणा तीन, तो ये आ जाएगा आपका एक सौ पैंसठ फीट। तो दोस्तों अब क्या करेंगे हम कि एक सौ पैंसठ आया है तो एक सौ पैंसठ ये आया है तो एक सौ पैंसठ ये भी होगा, ये भी पचपन गज है, तो क्या करेंगे हम एक सौ पैंसठ गुणा एक सौ पैंसठ, तो कितना आएगा अपने पास, सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस वर्ग फीट आ गया, वर्ग फीट। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि हमने पहले क्या निकाला इसको कि एक बीघा में कितने गज होते हैं, तो तीन हज़ार पच्चीस वर्ग गज होते हैं। और ये मैंने बताई दिया आपको कन्वर्ट करने के लिए कि एक गज में तीन फीट होते हैं और एक फीट में बारह इंच होते हैं और एक वर्ग गज में नौ वर्ग फीट होते हैं। तो हमने यहाँ पता लग गया हमें कि कितने वर्ग फीट होते हैं। तो मैंने पच्चीस गुणा एक सौ पैंसठ गुणा एक सौ पैंसठ कर दिया तो हमारा कितना आया, सत्ताईस हज़ार दो सौ पच्चीस वर्ग फीट आ गया है। दोस्तों हम बात करेंगे अब एकड़ की। मैं फिर भी आपको बाद में सारी वैल्यू बता दूंगा कि कौन किसमें कितना कितना होता है। तो हम चलते हैं एकड़ पे। तो दोस्तों हम करेंगे बात अब एकड़ की। तो अब यहाँ लिखते हैं हम एक एकड़ में। तो दोस्तों हमने बनाया था एक डायग्राम, फिर भी यहाँ बनाया था मैं दोबारा से। हमारी लंबाई थी सौ मीटर और चौड़ाई थी चालीस पॉइंट अड़तालीस मीटर की। तो दोस्तों हम जो बात कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे कि सौ मीटर बाई कितना था, चालीस पॉइंट अड़तालीस, तो ये कितना होगा दोस्तों, आप गुणा करोगे तो इसको तो चार हजार अड़तालीस वर्ग मीटर।
ठीक है। अब दोस्तों ये मीटर में आया है तो अब हम बात कर लेते हैं कि अब एक मीटर की, कि एक मीटर में कितने वो होते हैं फीट। तो एक मीटर बराबर थ्री पॉइंट टू एट होते हैं फीट। ठीक है दोस्तों, अब कर लेते हैं एक वर्ग मीटर की, एक वर्ग मीटर। तो अब हम देखेंगे एक मीटर कितना होता है। तो जब एक, एक मीटर में तीन पॉइंट अट्ठाईस फीट होते हैं तो कितना हो गया ये तीन पॉइंट अट्ठाईस गुणा थ्री पॉइंट अट्ठाईस। दोस्तों यहाँ लिख देता हूँ मैं, कितना आ गया दस पॉइंट सात पाँच आठ चार वर्ग। हमने फीट में निकाला ना, तो ये हो गया हमारा दस पॉइंट सात पाँच आठ चार वर्ग फीट। तो दोस्तों अब हमें पास क्या करना है हमें कि अब हम देखेंगे कितने वर्ग फीट होते हैं एक एकड़ में। तो एक एकड़ दोस्तों मैं शॉर्ट में लिखता हूँ वर्ग फीट। तो अब हम देखेंगे इसको, तो हम क्या करेंगे, कितना था हमारे पास चालीस अड़तालीस गुणा दस point seven five eight four. अब इसको दोस्तों गुणा करेंगे कैलकुलेटर से, हम करके देख लेते हैं। तो हमारा आया है दोस्तों ये तिरालीस हजार पाँच सौ पचास। दोस्तों हमारे पास कितना आ गया ये, ये आ गया हमारा इतना वर्ग फीट, कि तिरालीस हजार पाँच सौ पचास वर्ग फीट। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे कि हम अब इस, हमने इसको फीट में देख लिया है, तो हम इसको देखते हैं कि ये कितना वर्ग गज बन सकता है। तो अब हम इसको गज में निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, मैंने बताया था पिछले उसमें भी बीघा वाले में कि हमें नौ से डिवाइड करना पड़ता है। तो हम क्या करेंगे अब इसको यहाँ लिखता हूँ वर्ग गज, कितने वर्ग गज। तो ये आ गया हमारा। अब हम इसको कर देंगे नौ से भाग, नौ से भाग करेंगे तो कितना आएगा हमारा, तो दोस्तों हमारा आया चार हजार आठ सौ अड़तीस वर्ग गज।
दोस्तों हमने क्या निकाला है कि हमने निकाला एक एकड़ बराबर चार हज़ार अड़तालीस वर्ग मीटर और एक एकड़ बराबर तिरालीस हज़ार पाँच सौ पचास वर्ग फीट और एक एकड़ बराबर चार हज़ार आठ सौ अड़तीस पॉइंट आठ वर्ग गज। तो हमने तीनों वैल्यू निकाल ली है दोस्तों। अब हम चलते हैं हेक्टेयर पे। तो हेक्टेयर के लिए हमने क्या करना पड़ेगा, उसके लिए पहले मैं आपको डायग्राम बना के दिखा देता हूँ। तो हम पहले से बात करते हैं हेक्टेयर की। तो हम लिखते थे यहाँ पे हेक्टेयर। तो एक हेक्टेयर बराबर कितना होता है दोस्तों, हम लिख देते हैं यहाँ पे कि एक जो हेक्टेयर होता है वो सौ मीटर का बाई सौ मीटर का होता है। तो कितना होगा दोस्तों, सौ गुणा सौ बराबर दस हजार वर्ग मीटर। तो हमारी जो वैल्यू दोस्तों मीटर में थी, तो इसलिए आ गया इसका दस हजार वर्ग मीटर एक हेक्टेयर बराबर। अब हमें क्या करना है कि अब मैंने पिछली उसमें बताया था भी एकड़ वाले में कि एक मीटर में कितना हो गया, फिर फिर भी मैं बताता हूँ आपको दोबारा से, एक मीटर बराबर three point two eight feet और इसका एक वर्ग मीटर बराबर हो गया आपका। तो ये पहले ही बता दिया मैंने आपको, फिर भी दोबारा एक बार रिवाइज करा देता हूँ। Three point two eight into three point two eight बराबर कितना हो गया आपका, ten point seven five eight four वर्ग फीट। ये आ गया वर्ग फीट। अब हमें क्या करना होगा कि देखते हैं कि अब एक हेक्टेयर में लिख दूँ कितने वर्ग फीट, वर्ग फीट। तो अब हम देखेंगे इसमें कितना था हमारा दस हजार, तो हम क्या करते हैं गुणा दस point seven five eight four बराबर कितना आ गया, ये आ गया आपको दोस्तों। इसको यहाँ लिख देता हूँ नीचे कि दस सात पाँच आठ चार। दोस्तों इसका क्या होता है कि जब चार जीरो होते तो ये पॉइंट के बाद ये चार जीरो इधर खिसक जाएगा पॉइंट जो है। तो हमारा आ गया एक लाख सात हजार पाँच सौ चौरासी वर्ग फीट।
अब दोस्तों हमारा इसको ये वर्ग फीट में आ गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको भी वर्ग गज में कन्वर्ट करके देखते हैं। तो मैं लिख देता हूँ कितने वर्ग गज, कितने वर्ग गज होते हैं एक हेक्टेयर में। तो हम क्या करेंगे, इसको हम कर देंगे नौ से भाग। तो हम नौ से भाग करेंगे तो हमारा कितना आएगा, तो ये आ गया हमारा दोस्तों, हम कैलकुलेटर हमने निकाल लिया है ग्यारह हज़ार नौ सौ तिरपन पॉइंट अठहत्तर वर्ग गज। तो दोस्तों हमने ये निकाल लिया है कि एक हेक्टेयर में कितना होता है, तो दस हज़ार मीटर का होता है और एक हेक्टेयर एक लाख सात हज़ार पाँच सौ चौरासी वर्ग फीट का होता है और एक हेक्टेयर ग्यारह हज़ार नौ सौ तिरपन पॉइंट अठहत्तर वर्ग गज का होता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ लिख देते हैं, बीघा से बात करते हैं कि एक बीघा बराबर होता है तीन हज़ार पच्चीस वर्ग गज। और एक बीघा बराबर होता है सत्ताईस हज़ार दो सौ पच्चीस वर्ग फीट के। तो दोस्तों एक एकड़ की बात करते हैं, एक एकड़ बराबर, तो एक एकड़ बराबर कितना होता है, चार हज़ार अड़तालीस वर्ग मीटर। और एक एकड़ बराबर फीट में बात करते हैं तो एक एकड़ बराबर कितने फीट होते हैं, तो इसमें होता है दोस्तों तिरालीस हज़ार पाँच सौ पचास वर्ग फीट। और एक एकड़ बराबर कितने वर्ग गज होते हैं, तो ये होते हैं चार हज़ार आठ सौ अड़तीस पॉइंट आठ वर्ग गज। वर्ग गज। अब एक हेक्टेयर की बात करते हैं दोस्तों। एक हेक्टेयर बराबर हमने सभी वैल्यू को निकाल लिया है, फिर भी मैं इसलिए आपको समझा रहा हूँ तो आप सिंपली इसको एक साथ स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो इसमें कितना हो गया? दस हज़ार वर्ग मीटर। और एक हेक्टेयर बराबर कितने वर्ग फीट होते हैं? तो एक लाख सात हज़ार पाँच सौ चौरासी वर्ग फीट। और एक हेक्टेयर बराबर कितने गज होते हैं? तो इसमें कितना हो जाएगा दोस्तों? ग्यारह हज़ार नौ सौ तिरपन पॉइंट अठहत्तर वर्ग गज। तो दोस्तों आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, मैंने सबको एक साथ लिख दिया है।